अयोध्या जमीन विवाद पर सुप्रीम कोर्ट में दो महीने के बाद फिर से सुनवाई शुरू हो रही है। आज क्या होगा अदालत में, ये सिलसिलेवार तरीके से आपको बताते हैं। देखिए, अयोध्या मामले पर आज बड़ी सुनवाई होगी। राम जन्म विवाद पर यह बड़ी सुनवाई है। राम जन्मभूमि विवाद पर यह बड़ी सुनवाई है। तीन जजों की बेंच दोपहर दो बजे से सुनवाई करेगी इस मामले पर। अब देखना यह होगा कि क्या नियमित सुनवाई हो पाती है। आज की सुनवाई में लगातार यानी कि नियमित सुनवाई की तारीख तय हो सकती है। पांच दिसंबर को इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या मामले पर सुनवाई हुई थी और उसके बाद मुस्लिम पक्ष के वकीलों ने सुनवाई 2019 तक टालने की उस वक्त मांग की थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष के वकीलों की इस दलील को खारिज कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सात साल से चले आ रहे मामले को और टाला नहीं जा सकता। सुप्रीम कोर्ट मामले की लगातार सुनवाई के पक्ष में है और इस साल अयोध्या मामले पर फैसला आने की भी उम्मीद अब जग गई है, चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फैसले को टाला नहीं जाएगा और आज लगातार सुनवाई की तारीख तय हो सकती है इस मामले में। इसीलिए आज का दिन अयोध्या मामले पर बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होगा। आपको समझाते हैं कि अयोध्या का जमीन विवाद दरअसल है क्या। अयोध्या विवाद हिंदू मुस्लिम समुदाय के बीच तनाव का बड़ा मुद्दा है। अयोध्या की विवादित जमीन पर राम मंदिर होने की मान्यता है और आपको बता दें कि दो दशमलव राम मूर्ति वाला जो पहला हिस्सा है वो रामलला विराजमान को, राम चबूतरा और सीता रसोई वाला दूसरा हिस्सा निर्मोही अखाड़े को देने का जो फैसला इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से सितंबर 2010 में किया गया था और जो तीसरा हिस्सा है वो सुन्नी वक्फ बोर्ड को देने का फैसला किया गया था। हाई कोर्ट के फैसले को हिंदू और मुस्लिम पक्षों ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। अब सुप्रीम कोर्ट में यह मामला है और तीनों पक्षों ने पूरी जमीन पर ही अपना दावा ठोक दिया है। इन तीनों ही पक्षों का कहना है कि जमीन पर उनका हक है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।